नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव Sanskrit की इस कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व कक्षा में इस अध्याय की थोड़ी सी स्टोरियां हम लोग पढ़ चुके और उसमें हमने आपको ये बताया कि एक सोने का कौवा है जो कि चावलों का मूल्य देने के लिए एक गरीब बालिका को गांव के बाहर सूर्योदय से पहले बुलाता है और वह लड़की को नींद नहीं आती क्योंकि उसको सूर्योदय से पहले जाना है, बेचैन रहती है क्योंकि उसको माँ के लिए अपनी चावलों का मूल्य लेना है। Then वो क्या करती है छात्रों, वो सवेरे जल्दी उठकर सूर्योदय से पहले ही वहां पहुंच जाती है और कौवा वहां जाकर वो देखती है कि कौवा जो है सोने के महल में पेड़ के ऊपर सोया है। पेड़ के ऊपर उसका महल था और वो भी सोने का था। तो उसको देखकर वो बहुत आश्चर्यचकित होती है छात्रों। और फिर कौवा उसको जब उठ के जागता है और खिड़की से झांकता है सोने की, उसको बोलता है कि आपको क्या, आपको कौन सी सीढ़ी से दूं, सोने की, तांबे की, चांदी की? तो वो बोलती है मैं तो गरीब बालिका हूँ, माँ की बेटी हूँ, मुझे तांबे की वही सीढ़ी दो। फिर बाद में वो उसको देखता है कि ये थकी हुई है तो उससे पूछता है खाना क्या किसमें खाओगी, तांबे की, चांदी की, इसमें? तो वो बोलती है कि मैं तो गरीब हूँ, मुझे तांबे की थाली में। तो आगे के आगे की कहानी के लिए छात्रों आइए हम देखते हैं अगला भाग, क्लास नाइन Sanskrit द्वितीय पाठ स्वर्णकाकः का पंचमा भागा। प्रस्तुत पाठ में गद पाठ में गद्यांश का Hindi भाषा में आज शब्दार्थ, संधि विच्छेद, व्याकरण और प्रश्नोत्तर पर हमने प्रकाश डाला है। यह गद्यांश छात्रों इत्युक्ता से लेकर संजाता तक है। नाउ ध्यान से देखिए छात्रों। इत्युक्त्वा काका कक्षाभ्यंतरा तिस्रो मंजूषा निस्सार्य ताम प्रत्यवदत् बालिके यथेच्छं गृहाण मंजूषा मेकाम। इत्युक्त्वा यानी ऐसा कहकर, काका यानी कौवा, कक्षाभ्यंतरा तिस्रो यानी कमरे के अंदर, तिस्रो यानी तीन, मंजूषा यानी पेटी, संदूक, पहले के लोग संदूक बोलते थे, आजकल पेटी बोलते हैं। निस्सारे ने निकाल कर, ताम यानी उसको या उससे, प्रत्यवदत यानी बोला। क्या कहकर?
ऐसा कहकर कि उससे बोला कि तुम जल्दी घर जाओ क्योंकि तुम्हारी माँ जो है वो अकेली घर में है, मैं तुम्हें यहाँ नहीं रोक सकता हूँ। तो ऐसा कहकर कौवा कमरे के अंदर जाता है और तीन पेटी निकालकर उससे बोलता है, बालिके यानी हे बालिका, यथेच्छम यानी इच्छा के अनुसार, यथा यानी के अनुसार, इच्छम यानी इच्छा, तो यथा इच्छम यानी अपनी इच्छा के अनुसार, गृहाण ले लो, मंजूषा में काम, मंजूषा यानी पेटी, एकाम यानी एक, तो अपनी इच्छा के अनुसार तुम्हें जो पेटी चाहिए उस पेटी को आप ले लो। लघु तमाम मंजूषाम प्रगृह्य बालिकया कथिमीय कथितमीय देव मदीय तंडुलानाम मूल्यम। अब वो तो छोटी सी बेटी है, लड़की है, उसको मालूम नहीं क्या है क्या नहीं है, तो वो लघु तमाम यानी जो वो छोटी सी है तो छोटी उठा सकती थी, इसलिए उसने छोटी सी पेटी, तो लघु तमाम यानी छोटी, मंजूषाम यानी पेटी, संदूक, प्रगृह्य यानी ग्रहण करके, बालिकया यानी बालिका के द्वारा, कथितम यानी कहा गया, ये इदेव यानी मेरा, इतना ही है मेरा, मदीय यानी मेरे, तंडुलानाम यानी चावलों का, मूल्यम यानी मूल्य। तो उसने क्या कहा, लड़की ने छोटी सी एक पेटी उठा ली और कहा कि बस इतना ही है मेरे चावलों का मूल्य। गृहमागत्य तया मंजूषा समुद्घाटिता तस्याम महारहाणी हीरकाणी विलोक्य सा प्रहर्षिता तद्दिनाधीना धनिका च संजाता। गृहमागत्य यानी घर आकर के, तया यानी उसके द्वारा, मंजूषा यानी पेटी को, समुद्घाटिता यानी खोला गया, तस्याम यानी उसमें, महारहाणी यानी बेशकीमती बहुमूल्य, हीरकाणी यानी हीरे, विलोक्य यानी देख करके, सा यानी वह, प्रहर्षिता यानी बहुत खुश हुई। तद्धिना धनिका यानी उस दिन से, तद यानी उस, दिना यानी दिन से, धनिका यानी धनी अमीर रईस, चा यानी और, संजाता यानी हो गई। तो वह उसमें बहुमूल्य हीरे देखकर बहुत प्रसन्न होती है और उस दिन से वह बहुत अमीर हो जाती है छात्रों। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कोई लालच नहीं था छात्रों, इसलिए वो अपनी इच्छा अनुसार जो काम उससे बना वो उसने किया। आइए अब देखते हैं छात्रों शब्दार्थ को। मंजूषा पेटी या संदूक, यथेच्छम इच्छा।
अनुसारम आगत्य आकर के गृहाण यानी ग्रहण करो। प्रगृह्य ग्रहण कर इत्युक्त्वा ऐसा कहकर समुद्घाटिता खोली गई। महारहाणी बहुमूल्य हीरकाणी हीरे संजाता हो गई। ना छात्रों अभी इस पैसेज का संधि विच्छेद देखते हैं। इति उक्त्वा, इति प्लस उक्त्वा। निस्सारे निह धन सारे, यथेच्छम यथा प्लस इच्छम। मंजूषाम एकाम, मंजूषा प्लस एकाम। कथित कथित वेद कथित प्लस इयत प्लस एव। तद्दिना धनिका तत् प्लस दिनात् प्लस धनिका। नाउ आपको संधि विच्छेद समझ में आ गया होगा छात्रों। आइए हम इस पैसेज का भाषिक कार्यम यानी आपको कर्ता पद क्रियापद बता दें। संधि हम नहीं बताएंगे क्योंकि हम पूर्व में आपको बता चुके। तो ध्यान से देखिए छात्रों पैसेज को। इति उक्त्वा, इति प्लस उक्त्वा, उक्त्वा में यहाँ क्रियापद है, ठीक है। काका कर्तिपद, तो काका कर्तिपद का क्रियापद क्या है? उक्त्वा। कक्षाभ्यंतरा तिस्रो मंजूषा निस्सारे ताम, फिर ताम कर्तिपद है। प्रत्यवदत यानी बोला, क्या है? क्रियापद। तो ताम कर्तिपद का क्रियापद प्रत्यवदत है। बालिके यथेच्छम गृहाण मंजूषाम एकाम। लघुतमाम, लघुतमाम क्या है? छोटी, तो उसका विशेषण हो गया। मंजूषाम पेटी है यानी संदूक है यानी पर वो है एक मटेरियल है, तो वो क्या हो गया छात्रों? विशेष हो गया। प्रगृह्य बालिकया कथित मियदीय मदीय तंडुलानाम मूल्यम। गृहम आगत्य, यहाँ पर देखिए गृहम प्लस आ प्लस गम प्लस ल्यप प्रत्यय, क्योंकि आगत्य है तो गम धातु ल्यप प्रत्यय। तया मंजूषा समुद्घाटिता तस्या महारानी, महारानी यानी बहुमूल्य बेशकीमती, तो ये फिर एडजेक्टिव हुआ, विशेषण हुआ। हीरकाणी हीरे विशेष हुआ। विलोके वी प्लस लोक प्लस ल्यप प्रत्यय। सा प्रहर्षिता तद्दिना धनिका च संजाता, ठीक है, संजाता हो गई, ये भी क्रियापद है सा का। नाउ नेक्स्ट है छात्रों पर्याय पद इस पैसेज का। देखिए इसमें क्या क्या सिनोनिम्स वर्ड आए हैं। महारहाणी यानी बहुमूल्यानि, प्रगृह्य गृहीत्वा, कथितम उक्तम, मदीय मम, प्रहर्षिता प्रसन्ना।
Now next है विपर्ययी पदम एंटोनिम। प्रगृह्य त्यक्त्वा, मदीय त्वदीय, एकाम अनेकाम, लघुतमाम बृहत्तमाम, आगत्य गत्वा। ठीक है छात्रों, तो आपको समझ में आ गया। अभी आप इन पैसेज पे आधारित आप प्रश्नोत्तर देखिए और इसमें भी तीन प्रकार के प्रश्नोत्तर है, एक पदेन, पूर्णवाक्यन और निर्देशानुसार। तो आइए छात्रों देखते हैं एक पदेन उत्तर। पहला, कः कक्षाभ्यंतरा तिस्रो गतः, यानी कौन कक्षा के अंदर यानी कमरे के अंदर गया। तो कौन गया था छात्रों? काका। काका कति मंजूषा आनयति, काका कितनी सारी पेटियां लेकर आया था? तीन, तो तिस्रा। Now next one है पूर्ण वाक्य उत्तर। बालिका गृहम आगत्य का समुद्घाटिता, लड़की घर आकर किसको खोलती है? किसको खोलती है छात्रों? मंजूषा, पेटी को। तो बालिका गृहम आगत्य मंजूषा समुद्घाटिता। Now next one है छात्रों, निर्देशानुसारम उचितम उत्तरम प्रदत्त विकल्पेभ्य चित्वा लिखत, यानी निर्देश के अनुसार उचित उत्तर को दिए गए विकल्प के अनुसार आपको लिखना है। परंतु यहाँ पर हम आपको छात्रों विकल्प नहीं दे रहे हैं, हम आपको डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर दे रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, महारहाणी हीरकाणी अन्योपद्यो विशेषण पदम किम, यानी महारानी हीरकाणी अन्योपद्यो, यानी इन दोनों शब्दों में एडजेक्टिव वर्ड कौन सा है? तो कौन है? महारानी। क्यों? क्योंकि वो बेशकीमती, बहुमूल्य उसका मतलब है। ना सेकंड क्वेश्चन देखिए, प्रसन्ना इत्यस्य किम पर्याय पदम अत्र प्रयुक्तम। तो प्रसन्ना यानी खुशी, इसका पर्याय सिनोनिम्स वर्ड यहाँ पर क्या प्रयोग किया गया है? प्रहर्षिता। ठीक है, तो प्रहर्षिता इति पर्याय पदम अत्र प्रयुक्तम। तो छात्रों आपको यह पैसेज अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आपको इस गद्यांश में कोई भी डाउट है तो आप हमारे आस विद्यालय के ऐप को लाइक करके आप उसमें क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।